Hello friends, welcome to my YouTube channel BullMarkets. आज Wipro के फोर्थ क्वार्टर के रिजल्ट्स हम एनालाइज करेंगे एकदम सिंपल लैंग्वेज में और डिसाइड करेंगे कि हमें Wipro में long term के लिए इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए। सबसे पहले हम Wipro कंपनी का एक बैकग्राउंड चेक कर लेते हैं। Wipro यानी कि Western India Palm Refined Oil Limited, ये कंपनी 1945 में मिस्टर मोहम्मद प्रेमजी ने फॉर्म की थी। ये कंपनी ओरिजिनली वेजिटेबल घी, वनस्पति और रिफाइंड एडिबल ऑयल मैन्युफैक्चर करती थी। बाद में कंपनी ने IT sector में डाइवर्सिफाई किया है। Company fourth largest IT sector company है आफ्टर TCS, इन्फोसिस और एचसीएल टेक। सबसे पहले हम कंपनी का सेल्स देखेंगे। फोर्थ क्वार्टर में कंपनी का सेल्स है 16,245 crore rupees, year on year 3.4% की फ्लैट ग्रोथ है। वही क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी 3.6% की फ्लैट ग्रोथ दिखाई देती है। अभी हम Wipro कंपनी का नेट प्रॉफिट के फिगर्स देखेंगे। फोर्थ क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट है 2,974 crore rupees, year on year 27% की सॉलिड ग्रोथ है। वही quarter on quarter flat performance दिखाई दे रहा है। अभी हम Wipro के एनुअल फिगर्स को कंपेयर करेंगे। रेवेन्यू फाइनेंशियल ईयर 1920 से 2021 में 1.5% से ग्रो किया है। नेट प्रॉफिट 11.2% से, वही ईपीएस 16.67 रुपीस से 19.11 रुपीस यानी कि 14.6% की सॉलिड ग्रोथ दिखा रहा है। Wipro ने कोई भी Dividend डिक्लेयर नहीं किया है इस क्वार्टर में। ये quarter best quarter in a decade था फॉर Wipro और Wipro double digit growth expect कर रही है इन कमिंग ईयर्स। इस क्वार्टर का प्रॉफिट मार्जिन था 18.30% जो कि काफी अच्छा नंबर है। Wipro का करंट मार्केट प्राइस है 430 रुपीस। अगर ये आपको 400 के नीचे मिल जाए तो आप वहां पे बाय करके long term के लिए होल्ड कर सकते हो। Dividend यील्ड 0.23% है। कंपनी ज्यादा Dividend पे नहीं करती है। रिटर्न ऑन इक्विटी 17% है। लास्ट 10 इयर्स का सेल्स और Profit Growth 8% है जो कि काफी नेगेटिव दिखाई देता है। अगर 10 साल पहले अपने कंपनी में 10,000 रुपए निवेश किए होते तो आज आपके पास में एक्सक्लूडिंग Dividend 22,000 रुपीस होते, जो कि एक बेसिक रिटर्न दिखाई देता है। आपको Wipro में long term के लिए इसलिए निवेश करना चाहिए क्योंकि ये लीडिंग आईटी सेक्टर कंपनी है। रिटर्न ऑन इक्विटी 15% से ज्यादा का है जो कि काफी अच्छा नंबर है। ये एक वर्चुअली डेट फ्री कंपनी है। डबल डिजिट ग्रोथ एक्सपेक्ट कर रही है कंपनी जो कि काफी पॉजिटिव माना जा रहा है। ये कंपनी का मैनेजमेंट काफी स्ट्रांग है और आने वाले समय में आपको अच्छा खासा रिटर्न कमा के दे सकती है। अगर आप मुझे पर्सनली पूछो तो मैं TCS, HCL Tech या इन्फोसिस के साथ जाऊंगा क्योंकि तीनों कंपनीज काफी अच्छा Dividend पे करती है और आने वाले समय में ये Wipro को इजीली आउट परफॉर्म कर सकती है। कंपनी ने काफी अच्छे रिजल्ट्स पेश किए हैं और अगर आप long term इन्वेस्टर हो इस कंपनी में तो आप इस कंपनी में बने रहे। Thanks for watching guys. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी स्टॉक आइडियाज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।